नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yfm security में। दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल जो कि प्रॉब्लम मैंने कभी फेस नहीं की, बट कई लोगों के साथ ऐसी समस्या आ रही है और वो कमेंट भी कर रहे हैं, वो बता रहे हैं कि सर ऐसा हो रहा है। प्रॉब्लम क्या है कि उनके वाईफाई डिवाइसेस से जब वो कनेक्ट करते हैं तो उनका डीवीआर चलता है, ऑनलाइन चलता है, लोकली सब कुछ सही चलता है, लेकिन जब वो अपने mobile data से देखते हैं, यानी कि उस जगह से दूर हटते हैं, mobile data से देखते हैं, तो फिर ऑफलाइन दिखता है। ऐसी स्थिति में क्या समाधान है, आखिरकार ये चीज़ें होती भी क्यों है, ये परेशानी उनके साथ आती भी क्यों है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज डिटेल से बात करेंगे, क्योंकि यह समस्या हर लोगों की है। अगर आप टेक्नीशियन हैं तो आपके लिए भी यह जानना बहुत ज़रूरी है, और अगर आपके घर में कैमरे लगे हैं और आप परेशान हैं ऐसी परेशानियों से, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कारण क्या है। देखिए, ऐसा इसलिए होता है, कुछ कारण है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप IVMS app को यूज़ करते होंगे, अब गौर कीजिएगा, आप IVMS app को यूज़ करते होंगे। अगर आप IVMS app को यूज़ कर रहे हैं तो ऐसी समस्या उसमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। अपने DVR को आप ऑनलाइन अपने वाईफाई डेटा ऑन करके आपने किया होगा, तभी ये चीज़ें और ज़्यादा देखने को मिलती है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ अपने mobile data ऑन करके आप DVR को ऑनलाइन करें, QR कोड स्कैन करें, वाईफाई से ना करें, क्योंकि वो लोकली कनेक्ट हो जाता है, तो ये समस्या आपको इस कारण भी आती है। इसके साथ साथ नेटवर्क फ्लक्चुएशन या स्लो स्पीड है आपके एरिया में, कभी 2G, कभी 3G, कभी 4G में काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन होती है, तो ऐसी स्थिति में आपको ये समस्या देखने को मिलती है। इसके साथ साथ आपका जो ऐप है वो काफ़ी आउटडेटेड हो चुका होता है, इस कारण से ये परेशानी देखने को आपको मिलती है। और लास्ट फर्मवेयर आपका पुराना हो गया होता है, इस कारण से भी ये समस्या देखने को आपको मिलती है। चलिए अब देखते हैं कि इसका सॉल्यूशन क्या है, इसका समाधान क्या है। देखिए समाधान सिंपल है। सबसे पहले आप उस ऐप को, अगर IVMS app है तो सबसे पहले उस ऐप को आप अपडेट कीजिए। अपडेट कीजिए तो आपकी समस्या सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं होती है तो अब दूसरे केस में डिवाइस को डिलीट कीजिए। डिवाइस को डिलीट कीजिए अपने IVMS app से और उसे दोबारा mobile data ऑन करके आप QR कोड स्कैन करके ऑनलाइन करने की कोशिश कीजिए। अगर हो जाता है तो फिर आपको समस्या देखने को नहीं मिलेगी। फिर भी अगर नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में आप प्रेफर्ड DNS server, याद रखिएगा मेनू खोलकर कॉन्फ़िगरेशन के नेटवर्क में जाना है, जहाँ पर जनरल में आपको देखने को मिलता है preferred DNS server. Enable DHCP tick कीजिएगा तो ऑटोमेटिक आपका आईपी वगैरह ले लिया जाएगा, राउटर का भी आईपी ले लिया जाएगा। प्रेफर्ड DNS server को आप ऑटो कर दीजिए। ऑटो में अगर काम नहीं बनता है तो ऑटो हटाकर वहां पर आप अपना राउटर का आईपी एड्रेस डालिए प्रेफर्ड DNS server की जगह, और alternate DNS server की जगह 8.8.8.
8.8 आपको डालनी है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके साथ ऐसी समस्या लगभग दूर हो जाएगी। इसके बाद एक और परेशानी है कि अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो आप जो रामबाण इलाज है, मैं सभी को कहता हूं कि आप सबसे पहले तो I V M S app को यूज़ करना बंद कीजिए, डिवाइस को डिलीट कीजिए। इस से भी नहीं करना, आप hik connect ऐप से कीजिए। Hik Connect ऐप आपको प्ले स्टोर में अगर नहीं मिलता तो आप hik Connect ऐप आप जैसे सर्च करेंगे आपको hikvision का website दिख जाएगा, जहां से आप hik Connect के ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको दिक्कत हो रही है, समस्या हो रही है कि नहीं hik Connect प्ले स्टोर में नहीं है, तो ऐसी स्थिति में आप high look H I L double O K ये प्ले स्टोर में अवेलेबल है, आप इसे डाउनलोड कर लीजिए। और इससे आप सेम प्रोसेस है, बस कलर वगैरह अलग है, बाकी सेम चीज़ है, सेम hik Connect जैसा ही काम करता है। Hik Connect से थोड़ी कम फीचर्स है बट ये काम अच्छा करता है। तो इससे आप क्यू आर कोड स्कैन करके mobile data से आप देखिए आपकी ये समस्या दूर हो जाएगी। किसी भी तरह के सॉल्यूशन करने से पहले सबसे पहले तो आप उस डिवाइस को डिलीट कर दीजिए I V M S से और hik Connect या फिर हाई लुक से ऐड करके देखिए, आपके साथ यह समस्या देखने को नहीं मिलेगी। फिर भी अगर आपके साथ ये समस्या देखने को मिल रही है सारे सॉल्यूशन करने के बाद, तो अंततः आपको फर्मवेयर को अपग्रेड करना होगा, जो कि लास्ट सॉल्यूशन है सबके लिए। फर्मवेयर को अपग्रेड करें उस डिवाइस का, उस डीवीआर का, तब आपको ये समस्या देखने को नहीं मिलेगी। तो ये कुछ तरीके हैं, ये कुछ कारण है जिसके कारण आपके mobile data से आपका डीवीआर Online नहीं दिखता है, वाईफाई से आपका डीवीआर Online दिखता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। चैनल को subscribe जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।